पालक पनीर पराठे के साथ तो बहुत बार खाया होगा आपने, पर क्या कभी पालक पनीर का पराठा खाया है? जी हाँ, चौंकने की ज़रूरत नहीं है। प्रोटीन और विटामिन से भरपूर ये palak paneer paratha अगर सुबह नाश्ते में एक बार खा लेंगे तो दिन भर तरोताज़ा महसूस करेंगे, क्योंकि नाश्ते में ये एक पराठा ही काफ़ी है। जी हाँ दोस्तों, City Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ सब लोग मज़े में होंगे। आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए 500 ग्राम ताज़ा पालक। तो इस तरह से पालक को पहले आपने साफ़ कर लेना है, धो लेना है और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा रफली चॉप कर देंगे। आप चाहे तो पालक को ऐसे ही बिना काटे साबुत उबाल सकते हैं, पर ऐसे हमारा काम फटाफट हो जाता है। तो हल्का सा मैंने मोटा-मोटा इसको काट लिया है और ये देखिए पालक तैयार है। अब बस इसको कढ़ाई में डालेंगे और एक मिनट के लिए बस इसको पका लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, ना इसमें नमक डालना है, ना पानी डालना है और ना ही इसे ढकना है। इससे बहुत प्यारा इसका हरा कलर बना रहेगा। और ये देखिए एक मिनट में ही इसे उलट पलट कर हमने निकाल लेना है पानी से। इस तरह से आप इसे पानी से निकाल लें, पालक तैयार है। और जो इसका बचा हुआ पानी है उस पानी को फेंकना नहीं है, उसमें बहुत सारे विटामिन हैं। आप उस पानी को सब्जी में डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पालक में हरी मिर्च, लहसुन, प्याज, अदरक मिक्स करके हमें पीस लेना है। अब हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम करें, उसमें एक चम्मच ज़ीरा डालें और एक चम्मच कुटा हुआ धनिया और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा लहसुन बारीक चॉप करके और इसको हमने हल्का सा भून लेना है। और अब इसके साथ ही हम यहाँ पर एक प्याज डाल देंगे बारीक कटा हुआ। इसको भी हमें हल्का सा भून लेना है, लेकिन कलर चेंज नहीं करना, बस सॉफ्ट करना है। अब इसमें डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग आप हरी मिर्च। तो कुछ हरी मिर्च मेरे पास है, इसको मैंने काट के डाल दिया। चला फिरा कर अब हम यहाँ एक शिमला मिर्च भी डालेंगे बारीक काट कर। आप इसके अंदर गाजर डाल सकते हैं, आपके पास कोई हरी प्याज है तो आप वो भी डाल सकते हैं। जितनी ज़्यादा सब्जियां डालेंगे उतना ही हेल्दी स्टफिंग बनके तैयार होगी। अब इसको भी हमने चला फिरा लिया है। अब बारी है इसके अंदर पनीर ऐड करने की। तो 250 ग्राम पनीर इसमें हम डाल रहे हैं इस तरह हाथ से तोड़ते हुए। बहुत ज़्यादा मैशी नहीं करना हमें, इस तरह से आपने डालना है जैसे कि आप पनीर भुर्जी बनाते हैं। और आपने हाथ से इसको इस तरह तोड़ते हुए डाल दिया है और अब इसको हम चला फिरा लेंगे और इसके साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, क्योंकि हमने अभी तक इसमें नमक नहीं ऐड करा है। तो ये देखिए इसको हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस इसका हल्का सा मॉइस्चर ख़त्म करना है। तो नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार, साथ में डालें थोड़ा सा गरम मसाला, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और बस इसे चला फिरा लें, आपकी स्टफिंग तैयार हो चुकी। इतनी टेस्टी पनीर भुर्जी बन गई है कि आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं और इसका सैंडविच बनाकर भी खा सकते हैं, चाहे तो रोटी पराठे के साथ खा सकते हैं। पर आज हम इस स्टफिंग का पराठा बनाएँगे। अब स्टफिंग तैयार होगी, उसे छोड़ देते हैं, एक साइड रख देते हैं। आटा तैयार करेंगे तो एक कप मैंने यहाँ गेहूँ का आटा लिया है और उसमें थोड़ा नमक डाला स्वाद के अनुसार और एक चम्मच तेल। इससे पराठे बहुत क्रिस्पी बनेंगे और इसको हमने मिक्स कर लेना है। अब हमने जो पालक की प्यूरी तैयार की है वो प्यूरी से आटा गूंदेंगे, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है पालक का, क्योंकि हमने इसे हल्का सा उबाल के ठंडा करके पीसा है। इसको दोबारा पानी में डालने की ज़रूरत नहीं। अगर हमने दोबारा पानी में डाल दिया होता तो सारे विटामिन्स तो वैसे ही निकल जाते पानी में डालने के बाद, पर इस तरह हमारे पालक में विटामिन्स बने हुए हैं। और इसको हमने आटे के अंदर मिक्स करते हुए गूंद लेना है और थोड़ा-थोड़ा डालते जाएँगे और आटा गूंदते जाएँगे। सॉफ्ट आटा गूंदना है, बिल्कुल जैसा कि हम अपने नॉर्मल घर में पराठे रोटी के लिए गूंदते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमारा आटा गूंद के हो जाए जब तैयार, तो आपने क्या करना है, इस पर तेल लगाकर हल्का सा पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देना है। बहुत बढ़िया आटा तैयार हो जाएगा। अब तवा गरम कर लीजिए और हाथ से इसके पेड़े बना लीजिए, जैसे कि आप रोटी या पराठे के लिए बनाते हैं। बहुत आसान तरीका है। आपने इस तरह से पेड़े बना के थोड़ा बढ़ा लेना है हाथ से रोटी को और अब इसे चकला बेलन पर आपने बेल लेना है। एक बड़ी सी रोटी तैयार करेंगे। आज मैं दो तरीके से पराठे बनाना सिखाऊँगी। एक आपको इसका पालक पनीर का लिफाफा बनाना बताऊँगी और एक ट्रेडिशनल राउंड शेप का पराठा हम बनाएँगे, जैसे कि हम अपने आलू गोभी के पराठे बनाते हैं। तो आप ध्यान से देखें कि सबसे पहले हम एक स्क्वायर शेप का इसका पनीर स्टफिंग का एक पनीर लिफाफा तैयार कर रहे हैं, जिसको आप चौकोर पराठा भी कह सकते हैं। तो एक बड़ी सी रोटी बेल के तैयार कर ली। अब सेंटर में हम पनीर की स्टफिंग रख रहे हैं। बहुत सारी स्टफिंग हमने रखी है, लगभग तीन चार चम्मच, और इसको इस तरह से हमने फोल्ड कर देना है, जैसे कि कोई लिफाफा बनाते हैं। ऐसे करने से आपकी स्टफिंग कहीं से भी बाहर नहीं निकलेगी और स्टफिंग बहुत सारी आ भी जाएगी। तो बस इसको आटे में लपेट कर हल्का सा इसको बेल लीजिए। आप बेलते हुए हल्के हाथ से आपने बेलना है ताकि स्टफिंग आपकी ना निकले। और आप चाहें तो बिना बेले इसको ऐसे ही तल भी सकते हैं। तो बहुत बढ़िया लिफाफे लगते हैं ये पनीर वाले, खाने में स्वादिष्ट। पर हम पराठा बना रहे हैं तो थोड़ा सा बड़ा करके गरम तवे पर इसे रखेंगे और अब यहाँ पर इसको बाकी जैसे रोटी पराठे सेकते हैं वैसे ही उलट पलट कर हमने सेक लेना है। और यहाँ पर आप देसी घी लगाएं, ऑलिव ऑयल लगाएं या कोई भी तेल जो भी आप खाने में पसंद करते हैं, मक्खन तेल लगाकर आप इसको दोनों साइड से सेंक लीजिए उलटते पलटते हुए। बहुत ही क्रिस्पी करारा टेस्टी पराठा बनके तैयार होता है। इसकी आउटर लेयर बहुत क्रिस्पी बन जाती है ऐसा करने से। और ये देखिए फूल जाता है पराठा, कहीं से भी आप देख सकते हैं स्टफिंग बाहर नहीं निकली। तो बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही टेस्टी पराठा बनके तैयार हो गया। तो इसको नाश्ते में ज़रूर ट्राई करें एक बार। अब आइए, ये पराठा तैयार हो चुका है। अब गोल वाला ट्रेडिशनल, तो बिल्कुल ऐसे ही पेड़ा बना के हमने हाथ से थोड़ा रोटी बढ़ा ली है और इसके अंदर हम स्टफिंग फिल करेंगे। तो तीन चार चम्मच जितना भी आ जाए मैक्सिमम उतना आप लेंगे और इस तरह आपने दबाते हुए इसको लोई को साइड से फोल्ड कर देना है। ये देखिए इस तरीके से बहुत आसानी से ये काम हो जाता है। और ऊपर का बचा हुआ एक्स्ट्रा आटा चाहे तो निकाल कर साइड में रख दें, चाहे इसी में प्रेस करके दबा दें। और ये देखिए हमारा ये पेड़ा बनके तैयार हो चुका है। अब आप इसे आटे में कोट करते हुए इसको हाथ से थोड़ा बढ़ा लें और फिर चकला बेलन पर इसको बेल लीजिए। बहुत बढ़िया राउंड शेप का पराठा है, इसमें भी स्टफिंग आपकी बाहर नहीं निकलेगी तो टेंशन बिल्कुल ना लें। ये देखिए इस तरीके से आपने बढ़ा लेना है जितना बड़ा भी पराठा आप खाना पसंद करते हैं। और जब आपका ये पराठा बेल के तैयार हो जाए तब अगेन आपने गरम तवे पर इसे डालकर सेंक लेना है इस तरह। ये देखिए अब आप वैसे ही उलट पलट कर दोनों साइड से सेंक लें। और जब तक ये सिक कर तैयार हो रहा है तब तक एक काम तो कर लीजिए, अगर रेसिपी को, वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से एक लाइक कर दीजिए। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसी मज़ेदार recipes को देखने के लिए। और ये देखिए हमारा कितना बढ़िया राउंड शेप का पराठा भी तैयार हो गया है और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी करारा पराठा तैयार है। दोनों साइड से अच्छे से सेंक लें, एकदम फूला फूला स्टफिंग से भरा हुआ पराठा तैयार है। अब आप इसको चटनी के साथ खाएं, मक्खन के साथ खाएं, क्रीम के साथ, जैसे चाहें वैसे खाएं। देखिए मैं दिखाती हूँ इसे खोलकर कितनी अच्छे से स्टफिंग है। वाह, दिल खुश हो गया ना देखकर। चारों तरफ से पनीर अच्छे से फैल चुका है। अब स्क्वायर वाला भी हम देख लेते हैं जो हमने लिफाफा बनाया था। ये देखिए कितने अच्छे से आप देख सकते हैं इसमें पनीर भुर्जी नज़र आ रही है। तो हो गया ना palak paneer paratha. तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली रेसिपी में। Bye bye.